Welcome back traders and investors, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल थिंक Finance में। चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। इस एपिसोड में दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं rain industries ltd के बारे में। मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज आप देखेंगे मिड कैप साइज कंपनी है। आरओई 9.69% पे स्टैंड करता है। इसके अलावा अगर हम लोग प्रोडक्ट्स डिस्कस करते हैं इस कंपनी के, तो यहाँ पे आप देखेंगे carbon cement advance material products जो है वो कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। एंड इसके अलावा अगर आप देखेंगे इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ हैं और जो इनके यूनिट्स हैं वो 8 कंट्रीज़ के अंदर हैं, 3 कॉन्टिनेंट्स के अंदर हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं एडवांस मटेरियल सेगमेंट जो है वो इनका 26% रेवेन्यू कंप्राइज करता है। कार्बन प्रोडक्ट सेगमेंट जो है वो 66% रेवेन्यू कंप्राइज करता है। एंड देखिए जैसा हम लोग फ्यूचर के बारे में बात करते हैं तो फ्यूचर के हिसाब से मुझे लगता है कि और बेटर कंपनीज आपको मिल जाएंगे अगर आप बेटर स्टडी करेंगे तो। वो एक फैक्टर है जो मैं डेफिनेटली कंसिडर करता हूँ। राउंड, राउंडिंग बॉटम पैटर्न बन सकता था बट वो फेल हो गया एंड यहाँ से स्टॉक जो है कॉन्टिन्यूसली नीचे ट्रैक डाउन हो रहा है, तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इस कंपनी के सेल्स को देखते हैं। देखो सेल्स के अंदर आप देखेंगे कि एक स्टेबल ग्रोथ है ट्रेलिंग 12 मंथ्स में, हालांकि बहुत बढ़िया सेल्स देखने को मिल रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 17% के अराउंड है इस कंपनी का। नेट प्रॉफिट 694 करोड़ के आसपास है एंड दिसंबर के अंदर ज़्यादा था क्योंकि इस समय पे अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो काफ़ी ज़्यादा था। 2018 में भी आसपास ही सेल थी, मगर ये है कि अब जो है अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। बट अगेन स्विंग ट्रेड के हिसाब से अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे कंपनी में कुछ प्रॉब्लम्स जो है वो देखने को मिल रही है। बोरोइंग्स यहाँ पे रिजर्व से ज़्यादा है हाल फिलहाल इस कंपनी के अंदर। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं, पब्लिक के पास में काफ़ी ज़्यादा स्टॉक नजर आता है यहाँ पे। सेकेंडली एफ आई आईज ने स्टेक को एड ऑन करा है, डी आई आईज ने कट करा है, प्रमोटर्स के पास में स्टेबल है। लास्ट डिविडेंड एक बार देख लेते हैं यहाँ पे, एक रुपए का लास्ट डिविडेंड 11 अगस्त 2022 में। चार्ट्स पे बात करते हैं दोस्तों तो देखें एक सपोर्ट रीजन जो है हमको स्टॉक में नजर आ रहा है 157 रुपीस के आसपास में एंड अभी एक रेजिस्टेंस स्टॉक फेस कर रहा है इस लेवल के अराउंड जो स्टैंड करता है 186 के अराउंड पे। अगर आप यहाँ पे बाय कर रहे हैं स्टॉक को तो 158 के अंदर क्लोजिंग और 186 पे आपका जो है पहला टारगेट रह सकता है। एंड यहाँ पे देखें एक बहुत बढ़िया ट्रेड अपॉर्चुनिटी तो नहीं है, बट हाँ अगर आपने ऑलरेडी पोजीशन बना ली है तो उसके हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं। Otherwise swing trade opportunity market के अंदर इस समय काफी ज्यादा नए अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है। वहां पे अगर आप ध्यान लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। मैं भी इसके बारे में डालता ही हूँ एंड हमारा मेंबरशिप प्रोग्राम जो है उसमें भी आप देख सकते हैं। सैटरडे को हम इस चीज को अपडेट करते हैं, तो वो चीज है यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ से स्टॉक के अंदर देखो रिकवरी है, बट वही है कि अभी रेजिस्टेंस लेवल तक टच करता है, उसके बाद क्या होगा स्टॉक के अंदर, क्योंकि मुझे लगता है अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे 186 के लेवल पे काफी बार जो है प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाती है एंड वहां से स्टॉक कॉन्टिन्यूसली नीचे ही ड्रैग होता है, तो वो एक फैक्टर है, उसको कंसिडर करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। कोई भी डाउट है प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।